जय श्री राम सभी भक्तों को जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है, क्या मंत्र का जाप जो है हमारा व्यर्थ भी हो जाता है, मतलब उसका लाभ हमें नहीं मिलता है, कौन सी ऐसी गलतियां जो है हमारे द्वारा हो जाती हैं जिसकी वजह से हमारा मंत्र जो है वो हमें व्यर्थ में जाता हुआ नजर आता है। तो आज की वीडियो इसी विषय पे है, हमारे साथ अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें। चैनल पे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को जरूर Subscribe करें। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। आपके मंत्रों की ऊर्जा का नष्ट होना क्या कारण है, क्यों हो जाता है ऐसा? आप जो भी कोई मंत्र का जाप करते हो, जिस भी मंत्र का आप जाप कर कर आह्वान करते हो किसी शक्ति को प्राप्त करने के लिए, किसी कृपा को प्राप्त करने के लिए, अचानक ही आप अपने पूर्ण प्रयास से उस मंत्र को जागृत करते हो और उसके बाद उसकी जो ऊर्जा है वो हमें, उसकी ऊर्जा की कृपा हमें प्राप्त ही नहीं होती। हमारे जाप का फल क्या नष्ट हो गया या किसी कारणवश हम उस फल को प्राप्त नहीं कर पाए? तो ऐसे कौन से बड़े कारण हो सकते हैं जिसके कारण आपकी ऊर्जा, आपके तप का फल आपको प्राप्त ही नहीं हो पा रहा? कुछ ऐसी जाने अनजाने में हमारे द्वारा कुछ ऐसी त्रुटियां हो जाती हैं, ऐसी गलतियां हो जाती हैं जिसके कारण जो है हम उस जप के फल को प्राप्त नहीं करते हैं। और वो जप का फल जो है, जैसा कि मैं अपनी हर वीडियो में आपको बोलता हूं कि मंत्रों में शक्तियां तो होती हैं और जब कोई शक्ति कार्य करने लग जाती है, उस शक्ति को हमें, जैसे कि कई बार हम अन्न खाते हैं ना, अन्न में कितनी ऊर्जा है आपको भी पता है, अन्न में ऊर्जा है। जब अन्न खाता है, छोटा सा बच्चा भी खाता है तो उसके हाथ पैर चलने लग जाते हैं, उसके दौरान अन्न में बहुत ऊर्जा और ताकत होती है। इसी प्रकार से मंत्रों के अंदर भी ऊर्जा और ताकत है। रहस्यमयी शक्ति कुछ छुपी हुई होती है, कुछ शक्तियां जो है हमारे सामने, जैसे परमात्मा, परमात्मा की कृपा, जैसे परमात्मा को महसूस किया जाता है। अगर आप हवा को देखो तो उसे भी महसूस किया जाता है। अगर आप सोचो कि परमात्मा की कृपा को जब महसूस किया जाता है तो मंत्रों की शक्तियों को भी महसूस किया जाता है। अब हमारे जाप का फल का नष्ट होने के कुछ ऐसे बड़े कारण हो सकते हैं जिसके कारण वो जाप जो है हमारा नष्ट होता है। पहला जो कारण है वो ये है, अगर हम लंबे समय से, काफी लंबे समय से, तीन महीने, चार महीने, पांच महीने से लगातार किसी भी मंत्र का जाप कर रहे हैं, लगातार जाप कर रहे हैं और लगातार उस मंत्र को जागृत करने के लिए दो माला, चार माला, पांच माला लगातार करते हैं, अचानक ही सडनली कुछ ऐसा होता है कि आप उस मंत्र की, मंत्र को बीच में ही छोड़ देते हो।
तो बीच में छोड़ देते हो, जिसके कारण जो आपका जो जाप का जो भी कार्य होता है, वो जो जो जप का ऊर्जा होती है वो नष्ट हो जाती है, वो आपको उसका फल प्राप्त नहीं होता है। वो शुरू से ही आपको प्रावधान करना पड़ेगा। अगर किसी मंत्र की ऊर्जा को जागृत करते हो या किसी मंत्र को जगाने का प्रयास करते हो, किसी मंत्र को चलाने का प्रयास करते हो, तो आपको लगातार मंत्र का जाप करना पड़ता है। उस जाप को किसी भी कारणवश एक दिन भी आप उसको छोड़ नहीं सकते। दूसरी ये कि आप जब किसी मंत्र को जागृत कर लेते हो या कुछ प्राप्त कर लेते हो तो उसके मद में पागल हो जाना, जैसे किसी शक्ति के मद में हम पागल हो जाते हैं। अगर हमने कोई मंत्र की सिद्धि प्राप्त कर ली, जैसे किसी की पेट में झाड़ा लगा दिया, किसी की पीलिए का झाड़ा लगा दिया, किसी को म्यादी बुखार का झाड़ा लगा दिया, या कुछ भी किसी को भूत प्रेत का झाड़ फूक करने लग गए, तो उस मंत्र की शक्ति से आप इतना कुछ कर रहे हो, उसके बाद अगर आप में कहीं ना कहीं अहंकार की बू उत्पन्न होने लग जाती है, या कहीं ना कहीं आप उस मंत्र से उसका दुरुपयोग करने लग जाते हो, और कहीं ना कहीं उस मंत्र को आप ऐसे यूज करते हो कि अपने खुद के स्वार्थ के लिए, तो उस मंत्र की ऊर्जा जो है छिन्न हो जाती है और वही मंत्र आपके साथ साइड इफेक्ट भी हो सकता है। परमात्मा की कृपा कभी एक व्यक्ति के लिए नहीं होती, जन के कल्याण के लिए होती है। अब तीसरी बात ये, जब हम मंत्र को जागृत कर लेते हैं, हम अपने देवी देवताओं का आह्वान करते हैं, जैसे कि गणेश जी महाराज का आह्वान करते हैं, हम बजरंग बली को आगे करके चलते हैं, तो हमारे माता पिता भी जो हैं, हमारे गुरुजन जो हैं, वो धरती के देवी देवता हैं। माता पिता जो हैं वो धरती के देवता हैं, समझ गए, जिनके कारण हमने कुछ कुछ प्राप्त किया। अगर आज इस धरती पर उनकी कृपा ना होती तो शायद ही हमारे ऊपर हमारे ऊपर उनकी कृपा का कृपा कहाँ से बनती? अगर आज इस मंत्र को जागृत करने की शक्ति कहाँ से उत्पन्न होती अगर वो हमें जन्म ना देते? तो सबसे बड़ी बात उनका सम्मान।
जरूरी।
आप कुछ भी बन जाओ, चाहे कितनी भी अच्छी ऊंची पद पे आ जाओ, लेकिन अपने माता पिता का सम्मान करना आपके लिए जरूरी है और उनकी आज्ञा का पालन कर कर चलना भी बहुत जरूरी है। अब पांचवा ये होता है कि मंत्र का गलत उच्चारण। जब आप कोई भी मंत्र का जाप करते हो और जाप करते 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 उस मंत्र को गलत तरीके से उच्चारण करते हो, तो उसका जो जाप है, उस जाप का जो फल है वो भी नष्ट हो जाता है और वो साइड इफेक्ट भी आपके साथ हो सकता है।
साइड साइड इफेक्ट,
कई ऐसे तीव्र मंत्र होते हैं, शक्तिशाली मंत्र होते हैं, और उन मंत्रों के अगर हम जाप कर रहे हैं और उनमें कहीं ना कहीं त्रुटि कर रहे हैं तो उसका नुकसान भी हमें ही भुगतना पड़ता है और उस नुकसान से हमारे ऊपर जो है कहीं ना कहीं प्रयास रहता है, दोष उत्पन्न होता है अलग अलग प्रकार का।
दोष दोष
अब पितृजन, जो आपके पितृजन हैं, आपके कुल देवी देवता हैं, उनका आदर भाव ना करना। आप मंत्र की शक्ति को ही सब कुछ मान रहे हो और कुल देवी देवताओं को कुछ मान नहीं रहे हो। देखिए, कुल देवी देवता जो है आपके परिवार के, आपके खानदान के, उसकी कृपा परिवार में चलती ही चलती है। अगर कुल देवी देवता को आप मनाकर चलोगे, उनकी कृपा से आप बहुत कुछ प्राप्त कर सकते हो जो अब तक आपने नहीं प्राप्त किया। अगर कहते कि कुल की शक्ति जाग जाए, अगर कुल की शक्ति जाग जाए तो आपको शिखर पर पहुंचा सकती है। लेकिन मन, हम कोई मंत्र की शक्ति को जागृत करने में लगे हुए हैं, उधर आपके कुल देवता रुष्ट बैठे हैं, कुल देवता को आप मना ही नहीं रहे, किसी भी कार्यवश अपने पितृदेव का सम्मान नहीं करते, अपने कुल के देवी देवताओं का सम्मान नहीं कर रहे हो आप, और मंत्र, आपने कोई मंत्र को सिद्ध भी कर लिया तो उसको सिद्ध करने के बाद आप उनको भूल ही गए हो। तो इससे क्या होता है, किसी भी शक्ति को रुष्ट नहीं करना है। आपके कुल की शक्ति जो है आपकी पीढ़ी की शक्ति है, उसमें पीढ़ी की ऊर्जा विद्यमान है, जो उस ऊर्जा को आपने नष्ट नहीं होने देना है, उस ऊर्जा को बल्कि बरकरार रखना है।
बरकरार
तो ये कुछ ऐसे कारण होते हैं जब व्यक्ति इस प्रकार की त्रुटियां करता है तो और, और, और मंत्र का कभी भी दुरुपयोग नहीं करना चाहिए। मंत्र की शक्ति, ये तो सच्चाई है कि भगवान ने स्वयं कहा है कि भगवान की शक्ति जो है मंत्रों में है। अब आप खुद एक अंदाजा लगा के देखिए कि जब महाभारत का युद्ध हो रहा था तब उस समय अब जो अश्वत्थामा था उसने ब्रह्मास्त्र छोड़ दिया था। आपको पता है ब्रह्मास्त्र छोड़ा था कि जो पांडवों का जो कुल का नाश हो जाए, लेकिन ब्रह्मास्त्र उसको छोड़ना आता था, लेकिन तर्कश में वापस लेना नहीं आता था। अधूरा ज्ञान भी हमें कई बार ऐसे स्थिति पर ला देता है जो कि तंग करता है।
तंग
अगर आप कोई मंत्र की शक्ति को जागृत करने जा रहे हो, मंत्र की ऊर्जा को जागृत करने जा रहे हो, तो आपको प्रॉपर ज्ञान होना चाहिए, गुरु के सानिध्य को लेकर चलना चाहिए, तभी किसी मंत्र को उठाना चाहिए। अब ऐसे तो बहुत सारी वीडियो बनी हुई होती है कि अभी बहुत सारे लोग कहते भी होंगे कि इस मंत्र को उठा लीजिए, लेकिन मंत्र के दुरुपयोग भी तो मिलते हैं, मंत्र के साइड इफेक्ट भी तो होते हैं।
मंत्र भी देते हैं,
अब मैंने जैसे एक वीडियो बनाई थी, सभी कहते हैं कि शत्रु के शत्रु का है तो बजरंग बाण कर लीजिए। मैंने वीडियो बनाई कि बजरंग बाण का दुष्परिणाम भी निकलता है। कब निकलता है? अगर आप उस उस वीडियो को आप जरूर देखना, आपको सारी पता लग जाएगी कि दुष्परिणाम कब होता है, क्योंकि वो एक उद्देश्य के लिए है। इसी प्रकार से क्या होता है कि जब ब्रह्मास्त्र था वो भी एक उद्देश्य के लिए उसका निर्माण हुआ है।
भेजा गया।
इसी प्रकार से पशुपति अस्त्र, ब्रह्मास्त्र, समझ गए, उसके नारायण अस्त्र, ये, ये जो अस्त्र है ये मंत्रों की शक्ति से तो चलते हैं। अगर मंत्रों की शक्ति आपके पास है तो आप इन चीजों को चला सकते हो, अगर मंत्रों की शक्ति नहीं है तो कहीं ना कहीं आप इसमें अटक जाओगे। तो इसलिए पूर्ण ज्ञान लेकर ही किसी मंत्र का जाप करना चाहिए, और नहीं तो हम उसकी ऊर्जा को व्यर्थ करते हैं। हम जाप करते रहते करते रहते करते रहते करते रहते। कई मंत्र ऐसे हैं जो संपुट से चलते हैं, अब कई मंत्र ऐसे हैं जो अकड़ संतुर संपुट से चलते हैं, और कई मंत्र को उठाने से पहले कुछ प्रक्रिया करनी पड़ती है। तो मंत्रों का ज्ञान होता है तब जाकर कोई मंत्र काम करता है।
अलग अलग।
तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी, जय माता।